क्या आप लोग जानते हैं दोस्तों, लाइफ में हमारी तीन ऐसी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं जिनका बैलेंसिंग होना बहुत ही क्रूशियल है, तभी हम एक हेल्दी वेल्दी लाइफ जी सकते हैं अलोंग विद हैप्पीनेस। और वो है नंबर 1 हमारी हेल्थ, नंबर 2 फैमिली रिलेशनशिप्स और पर्सनल रिलेशनशिप्स, नंबर 3 करियर और बिजनेस। इन तीनों का कॉम्बिनेशन दोस्तों हमें एक हेल्दी वेल्दी लाइफ दे सकता है। तो इन तीनों के कॉम्बिनेशन को हमें बैलेंसिंग करना आना चाहिए। तो आज हम लोग दोस्तों देखने वाले हैं फैमिली रिलेशनशिप्स के कुछ बहुत ही शानदार tips. So my name is Furqan Amin Motiwala, your other side as a business trainer. Friends, आज हम लोग एक बहुत ही शानदार से टॉपिक के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं और वो है 3 simple advices for strong personal relationships. जी, इसमें कैसा है दोस्तों कि अगर हम चाह रहे हैं कि हम अपनी पर्सनल लाइफ को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना पाएँ, तो तीन ऐसे शानदार रिवोल्यूशनरी आइडियाज़ हैं जिनसे हम पर्सनल लाइफ को, पर्सनल रिलेशनशिप्स को स्ट्रॉन्ग बना पाएँ, बॉन्डिंग अच्छी रख पाएँ। तो उसमें दोस्तों अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो do hit the subscribe button, because ऐसी बहुत सारी वैल्यूएबल कंटेंट्स हैं हमारे लाइफ से रिलेटेड, बिजनेस से रिलेटेड, जो अगर आप लोगों ने मिस कर दी तो वो कहीं ना कहीं इंपैक्ट करेगा। तो अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो do hit the subscribe button and also press the notification bell, जिससे आप ऐसी एक भी पावरफुल Motivational Videos बिल्कुल भी गलती से मिस ना करें। सो let's start this दोस्तों। सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट एडवाइस है which I really feel good जब मैंने इसे देखा था, और वो था दोस्तों कि no matter what the circumstances are, respect mother father. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप है दोस्तों। सो ये क्या कहता है दोस्तों कि no matter what the circumstances are, respect mother father. अब होता क्या है दोस्तों, यहाँ पर एग्जांपल लेते हैं कि एक मदर फादर है और एक है सन और डॉटर। अब दोनों का हो सकता है जनरेशन गैप के कारण दोनों के ओपिनियंस अलग होंगे, राय अलग होंगी दोनों की, but it doesn't mean that we will start disrespecting them. No, ना तो डिसरिस्पेक्ट करना है, ना तो हमें बदतमीजी करनी है, ना तो उनके साथ इग्नोरेंस करना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। हाँ, it doesn't mean that हम यहाँ पर उनके ओपिनियंस को कंसिडर कर लेंगे, एग्री कर लेंगे, वो सिचुएशन टू सिचुएशन डिपेंड करता है। अगर आप उनकी बात से सहमत नहीं है, it's fine, but it doesn't mean that we will disrespect. इसके ऊपर ऑलरेडी हम एक वीडियो बना चुके हैं, आई बटन पर मैं लिंक दे दूंगा जिसमें आप देख पाएंगे कि 7 ऐसे गोल्स कौन से हैं, चैलेंजेस जो हमें अपने पेरेंट्स के लिए लेना चाहिए, तो उन्हें आप एक्सप्लोर कर सकते हैं इस वीडियो को खत्म होने के बाद। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर अगर हम उनकी बात से सहमत नहीं है, it's fine, हमें यहाँ पर अपना कॉमन सेंस यूज़ करना है, अपनी रीजनिंग पावर यूज़ करनी है, अपने मीन्स स्टैटिस्टिक्स को यूज़ करना है, राइट है रॉन्ग है लॉजिक यूज़ करें, but never ever disrespect mother father, चाहे कैसी भी सिचुएशंस आ जाएं। इवन हमें उन्हें इग्नोर भी नहीं करना और ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि हम उन्हें छोटा फील करवाएं, कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए। और यहाँ पर दोस्तों एक और चीज़ हम यहाँ पर उन्हें कह सकते हैं कि आज मैं जिस भी सिचुएशन में, आज मैं जहां पर भी हूँ, आज मैं जिस भी शिखर पर हूँ, वो आप दोनों की ब्लेसिंग्स की वजह से है। तो ये सेंटेंस हमेशा बोले अपने मदर फादर को, क्रेडिट दिए उन्हें। नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट, अगर आप मदर फादर ऑलरेडी बन चुके हैं या आप बनने वाले हैं या अभी तक आप नहीं हैं, तो विजुअलाइज आप कर सकते हैं ये सेकंड पॉइंट। और वो क्या कहता है, when it comes to parenting don't compromise. ये दोस्तों बहुत ही शानदार सा पॉइंट है। और ये क्या कहता है कि जब भी हम अपने जो संतान होंगी, होने वाली है या ऑलरेडी है, तो उनका जब भी हम पालन पोषण करेंगे तो हमें किसी भी तरीके का कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना। हमारी जितनी भी हमें कैपेसिटी है उसके अकॉर्डिंग बच्चों को बेस्ट से बेस्ट स्कूल्स में एडमिशन्स दिलवाएं, बेस्ट एजुकेशन दिए उन्हें, बेस्ट कोचिंग क्लासेस में उन्हें एडमिशन करवाएं, या बेस्ट हॉबी क्लासेस में उन्हें लेकर जाएं, या फिर बेस्ट कम्युनिकेशन स्किल्स जो बेस्ट हो सके उन्हें करवाएं। क्योंकि दोस्तों ये वन टाइम लाइफ की डेवलप होने वाली प्रॉपर्टी है। दोस्तों मैं क्या कह रहा हूं कि बार बार हम अलग अलग घर बना सकते हैं, बार बार हम नई नई गाड़ियां खरीद सकते हैं, बार बार हम डिफरेंट डिफरेंट वेकेशंस पर, हॉलीडे वेकेशंस पर जा सकते हैं। आज नहीं गए कोई प्रॉब्लम नहीं है, नेक्स्ट टाइम जाएंगे, बट बार बार आप अपने बच्चों को बड़ा नहीं कर सकते, उनकी एज डे बाय डे बढ़ जाएगी, वापस से वो बचपना नहीं आएगा। तो क्या करना है हमें उस वक्त, हमें उनका जो पालन पोषण करना है, उन्हें अपब्रिंग करना है, तो वो शानदार होना चाहिए, बेस्ट लेवल पर होना चाहिए। हो सकता है यहाँ पर हमें थोड़ा सा स्ट्रेच करना पड़े अपने आप को फाइनेंशियली, करें यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट वेज ढूंढें जिससे आप अपनी इनकम को ग्रो कर पाएं, मल्टीप्लाई कर पाएं। बट इस वाले स्टेज पर, पेरेंटिंग वाले स्टेज पर नो कॉम्प्रोमाइज, नो कंजूसी। इसके साथ साथ हो सकता है आज हम अपने बच्चों को जो भी शिक्षा देना चाहते हैं उसके लिए हम उन्हें डिफरेंट एक्सपोजर्स, बेस्ट में बेस्ट एक्सपोजर आप दिला सकते हैं अगर आप कैपेबल हैं, या आप डिफरेंट वेज ढूंढें जिससे आप कैपेबल बन पाएं, आत्मनिर्भर बन पाएं। तो उनके लिए आप जो बेस्ट हो सके, बेस्ट फैसिलिटीज दिए, बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर, बेस्ट एक्सपोजर दिलवाएं। जैसे बहुत ही शानदार रिसेंटली मुझे एक एग्जाम्पल लगा, वो था business blaster, जिसमें मैंने खुद ने देखा कि जो 11th और 12th grade के जो स्टूडेंट्स हैं उन्हें प्रैक्टिकली उन्हें एक्सप्लोर करने का मौका मिल रहा था बिजनेस आइडियाज़। जी, आपने ऑलरेडी business blasters का नाम सुना होगा, जो कि जिसमें जो दिल्ली गवर्नमेंट है उन्होंने खुद ने फंडिंग्स दिए हुए थे, जिसमें 3 लाख से ज़्यादा स्टूडेंट्स थे और उन्होंने 51,000 बिजनेस स्टार्टअप आइडियाज़ निकाले थे। और वो निकालने के बाद उन अलग अलग वहाँ पर इन्वेस्टर्स आए थे। तो ये क्या है, दिल्ली गवर्नमेंट स्कूल के जितने भी हैं उन्हें ये मौका मिला था। तो ऐसे बहुत सारे एक्सपोजर्स आप अपने बच्चों को दिलवा सकते हैं जिससे वो मेंटली और फिजिकली दोनों तरीके से वो डेवलप कर पाएँ। और एक और चीज़ दोस्तों जो मुझे यहाँ पर काफ़ी शानदार लगी कि जब भी हम अपने बच्चों का पालन पोषण करें तो उन्हें विजन लेकर चलिए, उनका विजन लेकर चलिए कि आप उन्हें क्या बनाना चाहते हैं, जॉब सीकर या जॉब प्रोवाइडर, उसके अकॉर्डिंग आप उन्हें नर्चर करें, उन्हें नरिश करें, उन्हें ग्रो करें। So this was the personal relationship advice number 2. Now we will explore the number 3 advice, which is really wonderful. If you are capable and if other members of family aren't much capable, so help them as far as you can. This is really an amazing advice for making our personal relationship strong. So ये क्या कहता है दोस्तों कि अगर हमारे पास, हम फाइनेंशियली साउंड हैं, कैपेबल हैं, अगर हम रिच हैं या फिर अगर हमारे पास अच्छा नेटवर्क है, अच्छा पावर है, तो हमें यहाँ पर लोगों की हेल्प करनी है, जिसमें हमारे जितने फ्रेंड्स हैं, close friends, childhood friends, relatives, families, इन सब की हमें हेल्प करनी है। और एक और चीज़ कर सकते हैं कि अगर आपके कोई ऑफिस के कलीग्स हैं जो कन्वर्ट हो चुके हैं आपकी फैमिलीज में, तो उन्हें भी आप सपोर्ट कर सकते हैं, हेल्प कर सकते हैं, कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। बट हमेशा यहाँ पर एक गोल्डन रूल हमें याद रखना है जब भी हम हेल्प करेंगे कि वापसी की एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी है हमें। क्या मैंने बोला? वापसी की एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी है हमें, क्योंकि वहां पर क्या होता है कि जब भी हम किसी की हेल्प करेंगे तो दिल से हेल्प होनी चाहिए। और यहाँ पर मुझे एक बहुत ही शानदार सी चीज़ मुझे पता चली कि जब गॉड भी उन लोगों की जेब भरते हैं जिनकी जेब दूसरों के लिए खुलती है, जिनका दिल दूसरों के लिए खुलता है। तो यहाँ पर आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके से लोगों की हेल्प कर सकते हैं। अगर आपके कोई रिलेशंस वगैरह में कुछ ऐसे लोग हैं जिनकी डॉटर की मैरिज करानी है तो उसमें आप थोड़ा सा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं कुछ पार्ट। किसी को हाउस बिल्ड करना है उसमें आप कर सकते हैं। किसी को कुछ कोई मटीरियलिस्टिक थिंग खरीद कर किसी को गिफ्ट करनी हो, उसमें आप कर सकते हैं। उन्हें किसी को एजुकेशन करवानी हो चिल्ड्रन की, उसमें आप थोड़ा सा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। बट ये जो भी चीज़ें अगर आप कर रहे हैं वहाँ पर कोई भी तरीके का सेल्फिशनेस नहीं होनी चाहिए, रिटर्न वाली माइंडसेट नहीं होना चाहिए। क्योंकि दोस्तों बहुत ही शानदार सी चीज़ मुझे लगी कि अपनों के साथ हम मिलकर शानदार बिजनेस बिल्ड कर सकते हैं, बट अपनों से व्यापार नहीं किया जाता। तो यहाँ पर हमें इस चीज़ को अप्लाई करना है अपनी ज़िंदगी में, जिससे हम अपने पर्सनल रिलेशनशिप्स को और ज़्यादा स्ट्रांग बना पाएँ। एंड एक और चीज़ दोस्तों कि जिसमें दम होता है, जिसमें जिगर होता है, उसे वो सारा संसार और देता है। जिसमें दम होता है उसे गॉड भी और देता है। और जो दूसरों को देता है, जो दूसरों की हेल्प करता है, कंट्रीब्यूट करता है, उसका गड़ा हमेशा लबालब भरा रहता है। तो दोस्तों हमें यहाँ पर किसी को भी हम हेल्प करें, आप ऐसे बनो कि आप दूसरों की हेल्प कर पाओ। गिविंग माइंडसेट होना चाहिए, not taking mindset. तो यहाँ पर जितना हो सके we can start working on this and can improve our personal relationships and can make it more stronger. So let's quickly revise तीन ऐसे मीन्स पर्सनल एडवाइजेस, जिससे स्ट्रॉन्ग एडवाइजेस जिससे हम अपनी पर्सनल लाइफ को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। Number 1, no matter what the circumstances are, respect mother father. Number 2, when it comes to parenting, don't compromise. कंजूसी हमें नहीं करनी है, क्योंकि ये वन लाइफ वन टाइम property है और यहाँ पर जितना हो सके हमें उन्हें अपब्रिंग करना है। उनकी अपब्रिंगिंग ऐसी होनी चाहिए कि उन्हें बेस लेवल उनका अगर पहले से ही अगर बना होगा कि वो स्ट्रांग रहेंगे, मतलब फिजिकली और मेंटली। क्योंकि आज हम देख पा रहे हैं दोस्तों 15 साल 18 साल के बच्चे सेल्फ डिपेंडेंट बन जाते हैं, अपने पेरेंट्स को बहुत अच्छे सस्टेन कर पाते हैं। तो वो हमें बेस लेवल पहले से ही बनाकर चलना है। Next, if you are capable and if other members of your family aren't much capable, so help them as far as you can. But यहाँ पर एक चीज हमें याद रखनी है दोस्तों कि हमें वापसी की एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी है। सो होप सो यहाँ पर आपको तीनों एडवाइजेस अच्छी लगी होंगी। Do comment me and let me know इन तीनों में से कौन सी एक ऐसी एडवाइस है जो आपको सबसे ज्यादा पसंद आई, जिससे आप आज ही से वर्कआउट करना स्टार्ट करेंगे। अपना प्यार देने के लिए लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आप स्टिल अगर न्यू हैं, और नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक कर दीजिए because इसी तरीके की वीडियोस आपसे गलती से भी मिस ना हो। So I will see in the next video. Till the time you apply this personal advices 3 and also consider the work life balance in this 3 aspects. We'll see in the next video. Till the time you go Atmanirbhar.